दोस्तों एका फिर से आपका सौगत है हमारी फीटियो में आप जानते हैं भई रतन टाटा एक बाच जयमनी गए और वहाँ उन्हें एक गजब का अनुभव हुआ जो उन्होंने वापस आके अपने बाकी साथियों के संग साज़ा किया रतन टाटा ने कहा जमनी एक काफी विक्सित देश है काफी लोग सोचते होंगे कि यहां रहने वाले लोग एक शानदार जीवन जीते हैं जब हम हैंबग पहुचे तो मेरे सहियोगी एक रेस्टरॉ में चले गए जहां हमने गौर किया कि रेस्टरॉ की काफी टेबल खाली पड़ी हुई है वहीं एक और टेबल थी जहां एक यंग कपल खाना खा रहा था उस टेबल पर केवल दो खाने के वेंजन थे और दो बीर की बॉटल्स थी मुझे ये देखकर काफी अश्चर्य हुआ कि भई इतना साधरन सा भोजन भी कोई रोमेंटिक हो सकता है और क्या ये लड़की इस कंजूस लड़के को छोड़कर चली जाएगी दूसी टेबल पर कुछ बूड़ी ओरते थी जब भी खाना परूसर जाता था तो वेटर हर बार उनके बीच में बाट दिया करता था और वो भूजन का पूरा अंश अपनी प्लेट मेंसे खा जाया करती थी जैसे कि हमसा बहुत भूके होते हैं मेरे सहयोगियों ने थोड़ा ज्यादा खाना ओडर किया जब हम लोग वहां से निकले तब वहां टेबल पर खाने का एक तिहाई हिस्सा बागी था जब हम रेस्टॉर के लिए निकल रहे हैं तभी उनमें से एक बुड़ी औरत ने हम लोगों से अंग्रेजी में कहा कि वो हम लोगों से नाराज है जब इसकी वज़ा पूछी तो उन्होंने बताया कि हम लोगों ने खाना बरबात किया है उन बुड़ी औरतों की बात सुनकर मेरे एक सहीयोगी ने उनसे बोला हमने हमारे खाने के पैसे दिये हैं आप कोई नहीं होती ये बात हमको बताने वाली कि हमने कितना खाना बरबात किया है पर ये बात सुनकर वो बुड़ी औरते आग बबूला हो गई उन में से एक ने अपना फोन निकाला और किसी को फोन मिलाया और कुछी किशनों के बाद वहाँ पर एक आदमी आया जो कि सोशल सिक्योर्टी और्गनाईजिशन से था सारी बाते जानने के बाद उस आफिसर ने हम लोगों पर पचास यूरो का फाइन लगा दिया यानि कि लगभग चार हजार भारती रुपए हम सब लोग शान्त हो चुके थे उस आफिसर ने कड़क आवाज में हम लोगों से ये बात बोली आटर उतना ही करो जितना खा सकते हो भले ही पैसे तुमारे पास हो मकर संसाधन पूरे समाज का है ऐसे कई हैं दुनिया में जिन्हें दो वक्त की रोटी भी नसीब नहीं हो पाती और आपके पास ऐसा कोई काराण भी नहीं है कि आप इसे यू बर्बाद करें इस अमीर और विक्सित देश की एमासिक्ता देखकर हम लोग काफी लच्जित हो चुके थे हम लोगों को भी ऐसी मासिक्ता अपनाने की जरुवत है हम ऐसे देश से हैं जो संसाधन में बहुत सम्रद नहीं है जब भी हम कभी पार्टी दे रहे होते हैं तो अपनी इज़त बचाने के लिए काफी ज़्यादा खाना ओर्डर कर देते हैं और फिर उन्हें बर्बाद कर देते हैं पर हम लोग ये बात नहीं जानते कि भारत में 40% खाना बर्बाद होता है और वहीं दूसरी ओर हमारे देश में हर दिन 19 करोड लोग भूक के पेट सोते हैं जी हां ये बात पिलकुल सच है दोस्तों क्रिशी मंत्राले के नुसार भारत में सालाना 50,000 करोड का खाना बर्बाद होता है एक विक्सित देश सिर्फ पैसों से अमीर नहीं होता बलकि एक विक्सित देश में नागरिकों की सोच और जिम्मेदारी भी एक एहम भूमिका निभाती है इसलिए याद रखें कभी भी खाने को वेस्ट ना करें क्योंकि जिस खाने को आप बर्बाद कर रहे हैं वो खाना कईयों को नसीब नहीं होता याद रखेगा आप सब फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक लिए अपना ख्यार रखेगा मुआ बाइ टेक येड़